हेलो दोस्तो मैं हूं के सेन और आज फिर से हम करने जा रहे हैं एक नए एक्सपेरिमेंट और ये वाले एक्सपेरिमेंट होगा दोस्तो इनो के साथ तो इनो का रियक्शन पानी के साथ क्या होता है ये आप सब को बता है अगर इनो को पानी के अंदर मिलाते हैं तो इसके अं बनके निकल लेंगे और जहा की अंदर भी आग लगेगी क्या response होगा पैटरल आप अच्छी तरह से जानते और एक से किल फूलेप और यह नो सको अच्छी से जानते हो कि इसके अंदर भी अगorse निकलती है कि छलिए को और इन करने वाले हैं मिल्क जी हा इन तीनों चीजों को हम मिक्स करेंगे और फिर इनके अंदर जो रियक्शन होगा वह आपके सामने होगा तो जादा टाइम खराब करने वाले नहीं है दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों देखिए पैत्रों दूद और इनो यह तीनों चीज़ हमने एक साथ रख ली और अभी हम तीनों को मिक्स करेंगे और देख थे इन का क्या हो सकते हैं तो पहले चेक करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम डालते हैं पेट्रोल के अंदर इस इनों को तो चलिए अभी देख लेते हैं अब कि मतलब हमने विरा पूरा पूरा पैकिट ज़्ते जो ब maritime कर्का डाले आरे आरे-ठों दिखें के अंदर अब इसके अन्दर इसके अंदर अभी कैसे कैसे इनों इसके अंदर यह नों की बूल बूले हैं वह कैसे मतलब उच्छल रहे हैं इसके अंदर इनो सायद mixed हो नहीं पाह रही है कोई लीदि अभी हम एक पैकिट और इसके इंदर एलड़ते हैं तो दोस्तों अभी हमारे पास एक वर पैकिट पढ़ा है इनों का इसको विहमें के AD Nathanẫn के ह Says और फिर इसका जो reaction जो होता है वो हम देखते हैं तो camera man थोड़ा आ गया जिए और फिर देखिए दोस्तों इसके अंदर हम डालते हैं एक और packet अभी यह वाला reaction देखो आप तो दोस्तों जैसे पानी के साथ इसका reaction होता है वैसा तो कुछ हुआ नहीं लेकिन इसमें इनो देखिए उपर से देखिए इसके अंदर कैसे इकठी हो गई यह सारी के सारी इनो इसके अंदर तो यह थोड़ा आजीब है चम्मच के साथ दोस्तों हम इसको mix करने के कोसिस करते हैं तो देखिए दोस्तों इसके अंदर कैसे यह सारी के सारी इनो जो है इकठी हो गई है और यह बहार लाकि मैं आपको दिखाता हूं देखिए मतलब इसके अंदर से जाग अभी निकल नहीं पा रहे हैं देखिए जितना भी इनो था दोस्तों यह इसके साथ यह ऐसे हो ग अभी last का जो है matter हमारा अभी हम इसके अंदर mix करते हैं दूध तो देखिए दोस्तों अभी number है दूध का petrol के अंदर अभी हम mix करते हैं दूध और अभी देखना reaction पैट्रोल और इनो दूध तिनों को हमने दोस्तों mix किया और उपर बना वस इतना सा अग्राव अरे अभी भी ये उपर उठ रहा है अपने आप देखिए तो अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा दूद और डाल देते हैं तो आ गया यह और देखिए दोस्तो इसके उपर से दिखाते हैं हम इसको पैट्रोल बीच में रह गया है और दूद नीचे रह गया है और सबसे उपर आ गया है इनो तो दोस्तो तीनो चीज एक दूसरे के साथ मिक्स होई नहीं रही है करने हैं मदलब तीनों सीज अलग इवाइर्ट होके निकल रहे जग्य हैं सबसे नीचे डूस्तो दूद और उससे उपर पैट्रोल और उससे उपर इनो मतलब त्यनों कोई मिक्सर न होई नहीं रहा तो चलिए इनको तिनों को हम इस समाच की मदद से मिलाने के कोशिज करते हैं डूदरर तिनों इन तिनों को हमने मिक्स किया लेकिन अभी-भी ihr doश्तों मिक्स होने जाएगे मतलब अभी भी पैटर अलग, दूड अलग, और इन्हाँ अलग एक मिनट इसको अगर हम होल्ड करेंगे तो यह अटमेटिकली साफ हुए जा रहा है हुए जा रहा है तो यह था दोस्तों पैट्रोल इनो और दूद का एक्सपेरिमेंट तो दोस्तों हम इसको देखिए बाहर निकाल कि अप लोगों को दिखा देते हैं दूद जो है इनों के साथ मिक्स होके फट गया है और पेटरोल के साथ यह मिक्स होई नहीं रहा है तो किया दोस्तों पैट्रोल को डärक्ट दूद के अंदर मिलाएं तो वो फटेगा या नहीं characterize इसका तो हमें अंदाजाब फी तक है नी हดे दोस्तों दूद कुल फट चुका है और यह हमने निक देखिए तो यह था दोस्तों पैट्रोल अ और दूझ का मिश्रन पूतिनों चीज देखिए दोस्तों अभी अरहम से अच्छे से साफ हो चुकी है दूझ और पैट्रॉल येन आटिनों चीज अलग-अलग हो चुकी है, मतलब दूद को पैट्रोल के अंदर नहीं मिलाया जा सकता है और जाने से पहले दोस्तों, एक बात और बता देता हूँ आपको अपनी नई कॉमेडी वीडियो आ रही है, मतलब अपनी शॉट मूवी है RSS मूवी के उपर आ रही है, शॉट फिलम, तो वो देखिएगा तो ये वाले एक्सपेरिमेंट दोस्तों आपको कैसा लगा, कॉमेंट करके बताएगा और इसी तरह के नए एक और इंट्रेस्टिंग एक्सपेरिमेंट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके जाएगा तो मिलते हैं दोस्तों नए एक्सपेरिमेंट के साथ, नई वीडियो के साथ तब तक, बाई बाई